Hello everyone, this is Aakanchha Rai and I welcome you all to my channel. आज के इस वीडियो में we are going to study chapter Reproduction in Plants। ठीक है, इस सेशन का एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर हम कर रहे हैं, साथ साथ हम चैप्टर का भी डिस्कशन करते चलेंगे। एक्सप्लेनेशन वीडियो भी, भी आ, मैं अपलोड करते रहूँगी एंड साथ साथ एक्सरसाइज क्वेश्चन भी करते रहूँगी, सो that दोनों चीज़ें आप लोगों को प्रॉपरली मिलते रहें। ओके, सो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो है फिल इन the blanks में, it is dash reproduce through the process of budding. कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो इसके थ्रू प्रोड्यूस हो रहा है? तो वो है ईस्ट। ओके, क्या है? ईस्ट। ठीक है, next question, pollen grains are produced by, किसके थ्रू पॉलन ग्रेन्स प्रोड्यूस्ड होते हैं? पॉलन ग्रेन क्या है? पॉलन ग्रेन मेल गैमेट होते हैं। फाइन, मेल जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है प्लांट का, वो क्या प्रोड्यूस करते हैं? वो प्रोड्यूस करते हैं पॉलन ग्रेन, और पॉलन ग्रेन जो होता है वो हेल्प करता है in the process of fertilization egg के साथ। ठीक, तो ये किसके थ्रू प्रोड्यूस्ड होता है? By anther. Anther भी क्या है? मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट है। Next, the agent that carry the pollen grains from anther to stigma are called. ये जो प्रोसेस होता है कौन सा? Transfer of anther from, sorry, transfer of pollen grain from anther to stigma, ये हम पढ़ते हैं, यही वाला process, transfer of pollen grains from anther to stigma, इसे हम कहते हैं पॉलिनेशन। तो ये पॉलिनेशन को कौन करवाता है, क्या उन एजेंट को हम क्या कहते हैं? तो उन एजेंट को हम कहते हैं पॉलिनेटर्स। ठीक है, पॉलिनेशन करवा रहे हैं तो pollinator. Next question, the fusion of male and female gamete is called. यहाँ पर मैंने बताया कि पॉलन ग्रेन क्या है, मेल गैमेट, तो मेल गैमेट और फीमेल गैमेट के फ्यूजन को हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन। ठीक है, next, seeds of orchids gets dispersed by, कैसे डिस्पर्स होते हैं? तो ये इतने लाइट वेटेड सीड होते हैं, बहुत हल्के होते हैं, ये डिस्पर्स होते हैं बाय विंड। कोई हल्की चीज होगी जैसे कॉटन है, फूको हवा में ऐसे ही उड़ जाएगा, है कि नहीं? तो वैसे ही सीड्स ऑफ ऑर्चिड्स जो है वो विंड के थ्रू डिस्पर्स होते हैं। Next, write true और false for the following statement. First, yeast reproduces asexually through fragmentation. किस प्रोसेस के थ्रू ईस्ट रिप्रोड्यूस करता है? यस, एसेक्सुअल ही करता है, बट एसेक्सुअली वो बडिंग के थ्रू करता है। फाइन, तो यहाँ पर लिखा है fragmentation, so this sentence is false. Okay, False. Next, sweet potato and dahlia uses their roots for asexual reproduction. Sweet potato है यहाँ पर, पोटैटो से कंफ्यूज नहीं करना। पोटैटो की बात होगी, पोटैटो ट्यूबर की, तो वहाँ स्टेम होता है, बट यहाँ पर है स्वीट पोटैटो एंड डालिया, तो ये दोनों, अ, रूट्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं, तो ये स्टेटमेंट हो गया true. Fine. A unisexual flower has both stamen and pistil in it. अब यूनिसेक्सुअल है तो वन सेक्स कंटेन करेगा, और यहाँ पर लिखा है दोनों स्टेमन एंड पिस्टिल, ऐसा नहीं होगा। और जो दोनों कंटेन करते हैं उनको हम कहते हैं बाइसेक्सुअल, बाई मतलब दोनों, और जब एक कंटेन करता है तो उसे हम कहते हैं यूनिसेक्सुअल। ठीक है, तो यहाँ पर ये सेंटेंस हो गया false. Okay, next, water can be an agent of pollination. Obviously wind, water, insect, ये सारे क्या है, एजेंट होते हैं पॉलिनेशन के, तो ये सेंटेंस हो गया true. Next, male and female gamete fuse to form the zygote. Fusion को हम क्या कह रहे थे, फर्टिलाइजेशन, और जब मेल और फीमेल गैमेट का फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो जो स्ट्रक्चर बनता है उसे हम कहते हैं जाइगोट, ये याद रखना है। ओके, तो बिल्कुल सही है ये statement, so this is true. Next, seeds of pea and bean plants are formed in pods. जो होता है ना जिससे हम मटर निकालते हैं ग्रीन कलर का, that is called pod. Fine, तो ये कैसे होते हैं, अ, किसमें बनते हैं, पॉड में, तो answer is true, that is statement is true. Fine, यहाँ पर क्लियर कर देती हूँ सो that आराम से आप चीज़ों को लिख पाओ, समझ पाओ, नहीं तो ऐसे ऑल्दो स्टार्टिंग में भी पेज मैंने क्लियर इसीलिए छोड़ा हुआ था कि आप कभी भी स्क्रीनशॉट लेकर चीज़ों को लिख लो। ठीक है, okay, moving to next page then tick the correct option. First question is Spirogyra reproduces asexually by. Spirogyra हमने पढ़ा था ना, एल्गी होता है और वो क्या करता है, फ्रैगमेंट ब्रेक होता है फ्रैगमेंट में, और दोनों जो फ्रैगमेंट हैं वो पूरे पूरे एक न्यू ऑर्गेनिज्म में, अ, फॉर्म होते हैं, डेवलप होते हैं। ठीक है, तो आंसर क्या हो गया हमारा, फ्रैगमेंटेशन। ठीक, Bryophyllum reproduces through its, Bryophyllum जो है वो रिप्रोड्यूस करता है लीफ के थ्रू, याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी भी आप पढ़ते रहोगे कि लीफ के थ्रू किसमें रिप्रोडक्शन होता है, तो it is Bryophyllum. Fine, the reproductive part of the plant for sexual reproduction is, तो रिप्रोडक्टिव पार्ट कौन सा होता है, ये रूट, लीफ, स्टेम ना वेजिटेटिव पार्ट होते हैं। फाइन, तो रिप्रोडक्टिव पार्ट हो गया flower.
ओके, इसे भी क्लियर कर दिया जाए। यस, क्लियर कर देते हैं। ठीक है, ठीक है, तो ये पूरा पेज हो गया आपके लिए clear. Next page, pollen grains contain the, pollen grain क्या थे, क्या कंटेन करते हैं? Male reproductive cell. Already हमने पढ़ा क्या होते हैं मेल गैमेट, तो ये मेल रिप्रोडक्टिव सेल कंटेन करते हैं। Next, fruits develop from the, fruit किससे डेवलप होते हैं? फ्रूट डेवलप होते हैं ओवरी से। फाइन, याद रखना है, ओवरी क्या डेवलप करता है? फ्रूट डेवलप करता है। ओके, प्लांट्स। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, answer the following questions in brief में। Name the two types of reproduction in plants. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, we know the two types of reproduction in plants are asexual reproduction and sexual reproduction. Asexual reproduction में क्या था? सिंगल पेरेंट, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में टू पेरेंट्स इन्वॉल्व थे। ठीक है, next, define vegetative reproduction. Vegetative reproduction एक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है जिसमें न्यू प्लांट्स डेवलप होते हैं from vegetative parts like root, stem और लीव्स। फ्लावर जो है वो रिप्रोडक्टिव पार्ट है, याद रखना है। ओके, वेजिटेटिव में हम रूट, स्टेम और लीफ की बात करेंगे। तो यहाँ पर let's go with the definition. Okay, इसको जूम करें, क्यों छोटा हो गया ये? ठीक, the types of asexual reproduction in which new plants are produced from the vegetative parts like root, stem or leaves of the plant is called vegetative reproduction. Fine. Next question, give two example of plants which reproduce through spore formation. So answer for this is mosses and ferns. Fine. ये क्या होते हैं? नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं। Next question, name two artificial method of vegetative propagation from stem. Artificial मतलब हम कर रहे हैं उस मेथड को, नेचुरल मेथड नहीं है। ठीक है, तो क्या है? Grafting and layering. ग्राफ्टिंग का एग्जाम्पल है मैंगो और लेयरिंग का एग्जाम्पल है जैस्मिन। इस प्रोसेस को हम डिस्कस कर लेंगे अपने एक्सप्लेनेशन पार्ट में। Fine, moving to next question, when is a flower said to be a bisexual flower? Bisexual क्या मतलब? दोनों स्ट्रक्चर प्रेजेंट होंगे। कौन कौन से? स्टेमेन एंड पिस्टिल। अगर सिर्फ एक होगा तो यूनिसेक्सुअल कहेंगे। तो कब, क्वेश्चन है कि हम कब किसी फ्लावर को बाइसेक्सुअल फ्लावर कहेंगे, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? A flower is said to be a bisexual flower when both stamen and pistils are present in same flower, एक ही फ्लावर में प्रेजेंट हो। Fine, answer is tomato.
ठीक है, next question, name name any three ways by which seeds are dispersed. तो the three ways by which seeds are dispersed are dispersal by wind, dispersal by water and animals. हमें तीन ये टर्म याद रखना है, ये तो सिमिलर ही है। ऐसे तुम लोग ना बड़ा कंफ्यूज हो जाते हो, ये बड़ा सेंटेंस, ये बड़ा सेंटेंस, ये, लेकिन आंसर तो हमारे यही मेन तीन हो गए ना, ये तीनों वर्ड ही तो हो गए, बाकी सेंटेंस फॉर्मेशन करना तो बहुत आसान काम है, है कि नहीं? ठीक, तो यहाँ पर एंड करते हैं हम सेक्शन डी के पार्ट को। नेक्स्ट सेक्शन, नेक्स्ट सेक्शन हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। And till then stay safe, take care and bye bye everyone.